भाजपा ने यहां से एक बार फिर केंद्री मंत्री नितिन गड़करी को टिकेट दे दिया है। नाकपुल लोकसबा सीट पर इस भार भी मुकाबला भाजपा और कॉंग्रिस के बीच होने जा रहा है। ना पटोले को शुपकामनाय दी। उन्होंने कहा कि मैं राजनीती में ऐसी दुश्मनी नहीं रखता। मेरे शुपकामनाय उनके साथ है। उधर पटोले ने दावा किया है कि लोकसबा चुनाओ में गड़करी की छवी कोई असन नहीं पड़ेगा। ना पटोले भाजपा के टिकेट पर वर्ष्द 2014 का लोकसबा चुनाओ भंडारा गूंदिया सीड से जीते थे। उन्होंने NCP के दिगज नेता प्रफुल पटेल को करीब डेड़ लाग वोटों से हराया था। वर्ष्द 2017 में उन्होंने भाजपा को अलविता कह दिया और संसत से भी इस्तिफादे दिया। इसके बाद पटोले पिछले साल कॉंग्रेस में शामिल हो गए। पटोले OBC सम महराश में बुल्डोजर मिनिस्चर के नाम से मशूर है गटकरी की एक चवी विकास पुरुष की है उन्होंने नागपूर के विकास के लिए काफी काम किया है। अबिक विलास, मुत्यमवार और ठाकरे के सहयोग से पटोले को लोगसभा चुनाओ का टिकेट मिला है। पटोले ने खेल लांजी दलित हट्यकांड में विवादे टिपड़े की थी जिससे दलित समुदाय उनसे नाराज है। नाथपूर लोगसभा सीट पर OBC, SC और मुस इत्र की सबसे महत्वपूर्ण सीट पर जीत हासिल कर ले गए थे। दलितनेता प्रकाश आमबेटकर का आरोप है कि कॉंग्रेस जान बूच कर गटकरी के खिलाफ कमजोर उमीदवार उतारती है। सबस्क्राइब चनल और प्रेस्ट बल इकन वोर उप्देट